नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन संस्थान Pariksha Plus में। कैसे हैं सभी? यूपीपीएससी की तरफ से एपीएस अपर निजी सचिव की वैकेंसीज आने वाली है और लगातार जो बच्चे इसकी तैयारी कर रहे हैं उनके अंदर एक उत्सुकता जो है वो देखने को बन गई है। लेकिन अभी भी बहुत सारे बच्चे जो मैं जानता हूं कि स्टेनो उनका क्लियर है, स्टेनो अच्छे से उनकी स्पीड आती है, बट फिर भी सजग नहीं है, शायद इस बात को लेके कि ये परीक्षा यूपीपीएससी करवाएगी तो बहुत कठिन होगी, मैं नहीं निकाल पाऊंगा, या इसलिए जैसे उनकी एक आदत सी बन जाती है कि अभी पता नहीं कब आएगा, ये तो सरकार चिल्लाती रहती है, सरकारी एजेंडा है, ये जब आएगा तब तैयारी की जाएगी। दोनों ही दशाओं में जो बच्चे ऐसा सोच रहे हैं वो गलत है। अगर आपको स्टेनो अच्छी खासी स्पीड आती है और आप तैयारी नहीं कर रहे हैं तो भी आप गलत हैं, और आपको तैयारी करने की बिल्कुल इच्छुक है बट फिर भी एकदम आपके दिमाग में ये चल रहा है कि वैकेंसीज नहीं आएंगी या बहुत बाद में आएंगी, जब आएंगी तब तैयारी किया जाएगा, तो उसके लिए मैं बच्चों बता दूं, अपर निजी सचिव बहुत अच्छा पद है। इस बार ये गेस्टर भी हो चुका है, 4800 ग्रेड पे की नौकरी है और यूपीपीएससी करवा रहा है, तो नो डाउट इसका पेपर आसान नहीं होने वाला है। दूसरी बात, अब सारी चीजें यहाँ पे क्लियर हो चुकी हैं, चाहे आरओ की बात करें, चाहे यूपी इसके एपीएस की बात करें, या हम एलटी ग्रेड की बात करें, या हम प्रवक्ता की बात करें, यूपीपीएससी से बहुत सारी वैकेंसी है, या फिर जो हम स्वास्थ्य विभाग वाली वैकेंसी है सबकी बात करें, सबका यहाँ पे चीजें क्लियर हो गई हैं लगभग लगभग, और सब अब कभी भी वैकेंसी जा सकती हैं। वो तमाम चीजें जो बताती हैं वो आपकी पेपर कटिंग में भी देखे होंगे, मैं आपको पहले भी बताया हूँ। और पेपर कटिंग बाद में जो यूपीपीएससी की तरफ से उनके खुद निकाले जाते हैं, जैसे सहायक नगर नियोजक 24, इसका इन्होंने निकाल ही दिया। स्टाफ नर्स के 2240 पद आने वाले हैं, स्टाफ नर्स आयुर्वेद महिला पुरुष दोनों 300 आने वाले हैं। भूतत्व एवं खनिज कर्म का इसके केवल 2 पद हैं, सहायक रसायनज्ञ का माह अगस्त 2023 के दूसरे सप्ताह में आ जाएंगे, मतलब कि अभी 4-5 दिन में आ जाएंगे आपके। तो ये 4-5 दिन में ये सारी ही सारी विज्ञप्ति आने वाली है। कहने का मतलब जब ये काम चल रहा होगा उसके बाद इन्होंने यहाँ पे ओटीआर वाला एक क्या किया था, ओटीआर वाला, इसे मैं थोड़ा सा जूम करके अगर आपको दिखा दूं, है ना, तो ओटीआर वाले में इन्होंने क्या बताया था कि कुछ वैकेंसीज आने वाली हैं और इनका जो क्रम था उसको भी थोड़ा सा ध्यान दें। कृषि सेवा परीक्षा, अपर निजी सचिव परीक्षा, फिर समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी परीक्षा अति संभावित है। बहुत सारे लोगों का यह कहना है कि सबसे पहले आरओ एआरओ आएगा, उसके बाद कृषि आएगी, उसके बाद एपीएस आएगा। लेकिन जिस क्रम में यूपीपीएससी ने इस बात को दिया है ओटीआर में, इससे समझ में यह आता है कि जो सबसे पहले वैकेंसी है वो आपकी कृषि वाली आएगी, फिर एपीएस आएगी, फिर आरओ एआरओ आएगी। लेकिन कब आएगी, कितने अंतराल में आएगी, इसका कुछ कहा नहीं जा सकता। सबसे पहले या सबसे बाद का मतलब नहीं है, ये वैकेंसी जब भी आएंगी तो 4-5 दिन, 7-8-10 दिन का ही गैप होगा, इससे ज्यादा गैप नहीं होगा। तो अगर हम ये बोले कि सारी की सारी एक साथ ही आएंगी तो भी बहुत बड़ी बात नहीं है।
दूसरी बात, जरूरी नहीं है कि एपीएससी पहले आए आरओ बाद में आए, या आरओ पहले आए एपीएस बाद में आए। ये अब आयोग के अपने बुद्धि विवेक और अपनी आवश्यकता के अनुसार होता है। अगर हम इस ग्रेविटी को देखें कि डिमांड किसकी ज्यादा होती है, बच्चे किसके लिए ज्यादा वेट कर रहे हैं, या अगर पॉलिटिकल तर्ज पे देखा जाए किससे ज्यादा फायदा मिलेगा, तो वो समीक्षा अधिकारी की पहले निकालेंगे। लेकिन अगर तरीके से देखा जाए तो 2013 के बाद से वैकेंसी एपीएस की नहीं आई है। अधियाचन इसके सबसे पहले प्राप्त हो गए हैं, 340 प्लस पद इसके आने वाले हैं। पहले 303 समथिंग थे, अब इसके 340 प्लस पद आने वाले हैं। जितना भी आते हैं इसको देखा जाएगा तो ये बहुत अच्छे खासे पद भी आ रहे हैं। तो अगर 2013 के बाद देखा जाए कि उनका पेपर भी निरस्त हो चुका है, वो पेपर भी दोबारा नहीं करवाए हैं, एपीएस की पहले आनी चाहिए। और ये भी एक थोड़ा सा साइन दे रहा है कि पहले एपीएस आएगी, आरओ बाद में आएगी। हालांकि हमारा विषय ये नहीं होना चाहिए कि पहले कौन सी आएगी बाद में कौन सी आएगी। एक बात समझना, आप तैयारी आरओ की कर रहे हो। देखो, जो बच्चा एपीएस की तैयारी कर रहा है वो तो आरओ की तैयारी करता ही करता है, बहुत क्लियर सी बात है। लेकिन जो बच्चा आरओ की तैयारी कर रहा है, जरूरी नहीं कि वो एपीएस की तैयारी करे, क्योंकि यहाँ पे स्टेनो अलग से मांगा हुआ है। तो एपीएस ऐसे बच्चे जो आप लोग एपीएस के लिए तैयारी कर रहे हो वो बिल्कुल समय मत गवाओ। सैकड़ों हजारों बच्चे ऑलरेडी Pariksha Plus से जुड़े हैं, इस बात को सिग्निफाई करते हैं कि कहीं ना कहीं इसमें बच्चे सीरियस हैं और बहुत बेहतरीन तरीके से अपनी पढ़ाई कर भी रहे हैं। आप भी उनमें शामिल हो, आप भी अपनी पढ़ाई, मैं नहीं कह रहा हूँ कि आप Pariksha Plus से जुड़ो, आप कहीं से भी जहां से भी आप अपनी तैयारी कर सकते हो, प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से अपनी तैयारी स्टार्ट करो। सारी पेपर कटिंग अगर आप ध्यान से देखोगे, एक चीज बच्चे ये पूछते रहते थे सर इसमें टाइपिंग फॉन्ट क्या होगा, तो उन्होंने खुद ही बोला था उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की तरफ से आया कि कृतदेव के साथ साथ मंगल फॉन्ट भी अब क्या हो जाएगा, यहाँ पे एलिजिबल हो जाएगा, मंगल में भी टाइपिंग कर सकते हो। तो उसके लिए यहाँ पे परेशान नहीं होना है, मंगल साथ साथ मंगल फॉन्ट का भी विकल्प दिया जाएगा। मतलब अगर आपको कृतदेव आती है, ऐसा नहीं कि कृतदेव खत्म हो गई है, कृतदेव आती है तो कृतदेव में करिए, मंगल आती है तो मंगल में करिए। तो ऐसे में मंगल वाले बच्चों को बहुत ज्यादा क्या मिल जाता है, फायदा मिल जाता है। लगभग 300 पद इन्होंने बोला है, बट थोड़ा सा ये पद बढ़ के आएगा, 300 के आसपास ही मान के चलो आप। और अब जो ये परीक्षा है कि कब आपका नोटिफिकेशन, तो एक बार समझना कि अगस्त महीने में तो स्वास्थ्य विभाग वाले ही रहेंगे। सितंबर में क्या होगा, पहले आपका कृषि वाला आएगा, उसके बाद आपका एपीएस आता है या फिर आरओ आता है, देखने की बात होगी। बट जो वैकेंसी आएगी वो सितंबर में आएगी। और प्रीलिम्स में आपका जो समय मिलेगा, चाहे आरओ की बात करें चाहे एपीएस की बात करें, जो पहला स्टेज होगा उसका जो समय आपको दिया जाएगा वो निर्धारित 3 से 4 महीने दिया जाएगा। मतलब अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, दिसंबर के महीने लास्ट में, या हो सकता है 2024 के जनवरी में आप सभी के पेपर भी कंडक्ट करा लिए जाए। पिछली बार भी यही हुआ था, इस बार भी आपका ज्यादा चांसेस है कि साथ में करवा लिया जाएगा। पेपर का स्तर कठिन होता है, मैं क्योंकि एपीएस की चर्चा कर रहा हूं तो यहाँ पे सबसे पहले मैं एपीएस के बारे में बताऊंगा क्या क्या पूछता है। ये आप लोग जानते हो कि इसमें 10 टॉपिक जीएस में दिया हुआ है और सबसे अच्छी बात है सबको इसमें मार्क्स बता दिया है कि कौन से कितने नंबर के आ रहे हैं। जैसे एब्रीविएशन 10 नंबर का, फेमस बुक 10 नंबर का, हिस्ट्री में आपका तीनों संभाग जो है 10 नंबर का, साइंस भी आपका 10 नंबर का, तीनों संभाग फिजिक्स केमिस्ट्री बायो का, ज्योग्राफी में केवल इंडियन ज्योग्राफी पूछेगा, वो भी केवल 4 नंबर। यूपी की ज्योग्राफी ज्यादा पूछेगा, वो 6 नंबर। बहुत सारे बच्चे पूछ रहे हैं, सोच रहे हैं कि हो सकता है पैटर्न बदल जाए। देखो पैटर्न बदलने का चांस हो सकता है 0.01% है। 99.99% चांस ये है कि पेपर ना बदले। फिर भी मैं अतिशयोक्ति की बात नहीं करूंगा, ये आयोग पर निर्भर करता है। आयोग अभी तमाम चीजों में फंसा हुआ है, इसके एलिजिबिलिटी पे फंसा हुआ है, इसके जो समकक्षता होता है उस पर विवाद चल रहा था, तो इसके सिलेबस पे बदलने की कोई भी बात सुनाई नहीं पड़ रही है। आपका सिलेबस 99% चांसेस है कि यही आएगा। तो जीएस में इसमें आपके पारंपरिक जीएस के टॉपिक नहीं है, इस बात को ध्यान देना। इसमें आपके ज्यादा जो पार्ट है वो जनरल अवेयरनेस वाले पार्ट है। कौन से पार्ट है? जनरल अवेयरनेस वाले पार्ट है, जैसे एब्रीविएशन, फेमस बुक, उसके बाद आपका देखा जाए स्पोर्ट्स हो गया, important cities, memoirs, building, important events, ये सारे हो गए। इसमें 10 नंबर की मैथ आती है, तो ये बात थोड़ा सा जो स्टेन वाले बच्चे होते हैं उनके लिए थोड़ा सा अच्छी बात होती है, क्योंकि ये तैयारी उनकी मैथ्स में अच्छी होती है। बाकी ये पार्ट भी आपके तैयार रहते हैं। पारंपरिक जो जीएस होती है वो जैसे अर्थव्यवस्था इसमें नहीं पूछा जाएगा, पर्यावरण इसमें नहीं पूछा जाएगा, समसामयिक मुद्दे जो होते हैं वो भी आपके क्या है, वो भी आपके 10 number. Important event national international all, वो करंट में वो आपका 10 ही पूछा जाएगा। इसमें जो मेन संभाग है वो हिंदी और हिंदी पारंपरिक तरीके से होगा। ये आपका ऑब्जेक्टिव टाइप आएगा, हिंदी आपका क्या आएगा, हिंदी आपका सब्जेक्टिव आएगा, आपको लिखना होगा। इनमें टॉपिक गद्यांश, पद्यांश, संक्षेपण, पत्र लेखन, मुहावरे, विभिन्न शब्दों के एक शब्द, वाक्यों के लिए शुद्धिकरण, पर्यायवाची शब्द तथा विलोम और हिंदी निबंध। हिंदी निबंध इसमें कंपलसरी है। आरओ में भी हिंदी निबंध कंपलसरी होता है। बहुत सारे जो संस्थाओं को मैंने ये गलत बच्चों को मैसेज देते हुए देखा है कि उन्होंने बोला है कि जो आरओ है उसमें निबंध इंग्लिश में भी दे सकते हो, ऐसा नहीं है। यूपीपीएससी के केवल पीसीएस का जो पेपर होता है उसमें मेंस में आप आपका इंग्लिश हिंदी में दे सकते हो। एपीएस हो चाहे आरओ आपको हिंदी में ही निबंध लिखना है। इसमें 6 टॉपिक आपको दी जाएंगी। हालांकि वहां पे नंबर ज्यादा होता है आरओ में, एपीएस में कम है, केवल 25 अंक का पूछा जाएगा। उसके बाद इसमें आप इंग्लिश में भी निबंध लिख सकते हो। तो इंग्लिश वाले निबंध के लिए क्या होता है, इनको थोड़ी सी जो पद की प्रायोरिटी होती है वो अच्छी दी जाती है, माने जहां चाहते हैं वहां पे जगह दिया जाता है, क्योंकि English short hand, English typing और जो आपका इंग्लिश का एस्से है, ये इंग्लिश एस्से 20 मार्क्स का है, इनके मार्क्स कैलकुलेट नहीं होते हैं, बट ये क्या है, क्वालिफाइंग नेचर के होते हैं। जो बच्चा क्वालिफाई कर लेता है उसको इनसे अच्छी जगह पे दी जाती है। इस बात को आप समझिएगा, जहां पे वो चाहता है वहां पे उसको पोस्टिंग दी जाती है, थोड़ी सी प्रायोरिटी बढ़ जाती है। तो आपका पहले तो आपका पेपर होगा कौन सा, एमसीक्यू होगा। सेकंड शिफ्ट में आपका हिंदी पारंपरिक होगा। उसके बाद आपका क्या होगा, कुछ दिन बाद आपकी क्या होगी, शॉर्ट हैंड होगा। ठीक है, शॉर्ट हैंड में कितना मांगा है, 100 मैक्सिमम 135 मार्क का है और 80 वर्ड पर मिनट इसमें आपका मांगा हुआ है शॉर्ट हैंड में, इस बात को ध्यान दीजिएगा। फिर टाइपिंग है, टाइपिंग आपको हिंदी करनी है और हिंदी टाइपिंग में 25 वर्ड पर मिनट केवल लाना है। टाइपिंग आपकी आसान है, 25 वर्ड पर मिनट कोई ज्यादा नहीं होता है, चाहे कृतदेव हो, चाहे आपका क्या हो, चाहे आपका मंगल हो। ठीक है, इसमें आप क्वालिफाई कर लोगे। क्वालिफाई करने के बाद भी अगर आपकी स्पीड ज्यादा होती है, जैसे मैंने देखा है बहुत सारे बच्चों की स्पीड 25 तो बहुत कम है, बच्चे 45 45 50 50 की स्पीड निकालते हैं। तो अगर आपकी 50 की स्पीड लगभग आता है तो आपको 15 में 15 नंबर मिलेगा। वैसे इसका मिनिमम मार्क्स 10 है, 10 नंबर से कम पाओगे तो फेल हो जाओगे। 10 से 15 के बीच में नंबर मिलता है, तो 5 नंबर जिसकी टाइपिंग अच्छी है वो यहाँ पे ला सकता है। ये मार्क्स भी क्या होते हैं, कैलकुलेट होते हैं मेरिट बनने में, ठीक है। बाकी ऑप्शनल पेपर है, ऑप्शनल पेपर मतलब कि वैकल्पिक है कि आप इसे चाहो तो दो, चाहो तो ना दो, नहीं दोगे तो भी आपका सिलेक्शन होगा, दोगे तो भी आपका सिलेक्शन होगा। दोगे पास हो जाओगे तो आपके मन माफिक जगह पे आपको सिलेक्शन मिलेगा, पोस्टिंग मिलेगी, नहीं दोगे तो कोई बात नहीं, जहां पे वो चाहेंगे वहां पे उठा के दे देंगे, अंतर इतना है। इसके बाद जो आपका चौथा चरण होता है वो कंप्यूटर का होता है। ये कंप्यूटर पे आपको प्रैक्टिकल एग्जाम करवाते हैं, इसमें ऑब्जेक्टिव टाइप नहीं होता है, ये आपका मेंस का पार्ट है। पहले आपका ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर होगा, दूसरे शिफ्ट में हिंदी का डिस्क्रिप्टिव होगा, फिर कुछ दिन बाद आपका क्या होगा, शॉर्ट हैंड और टाइपिंग साथ में होगी, उसके बाद आपका कंप्यूटर का पेपर होगा। ये आपका थोड़ा पैटर्न अलग होता है पेपर देने का, ये आप समझते हुए चलिएगा, ठीक है। तो ये हो गया। बाकी अब जैसे मैंने बोला कि जो सहायक जो आपके क्या है स्वास्थ्य विभाग है, उनकी वैकेंसी इसी में आ जाएगी। तो ऐसे बच्चे जो UPPSC APS की तैयारी कर रहे हैं वो बिल्कुल समय मत करवाओ, क्योंकि आपकी ये पेपर का जो स्तर होगा ये काफी कठिन होता है और ऐसे स्तर में करने के लिए आपको कहीं ना कहीं ज्यादा मेहनत करनी होती है, कड़ी मेहनत करनी होती है। इसका बहुत अच्छा बैच टीम Pariksha Plus चला रही है, बहुत हाइब्रिड बैच, क्योंकि जो आपका जनरल अवेयरनेस वाला पार्ट है या जीएस वाला पार्ट है उसकी भी क्लासेस, लाइव क्लासेस पर रिकॉर्डेड दी जा रही है, सारे नोट्स दिए गए हैं। उसके बाद जो आपका हिंदी पारंपरिक है जहाँ पे आपको प्रैक्टिस करना है, तो वो प्रैक्टिस करने के लिए आपको क्या किया जा रहा है, अलग से व्हाट्सएप ग्रुप पे जोड़ा जा रहा है, जहाँ पे आपको डेली बेसिस पे एक टारगेट दिया जाता है। और टारगेट पे आप जैसे मुहावरे हो गया, लोकोक्तियां हो गया या पत्र लेखन हो गया, तो आपको दे दिया गया कि पत्र क्या है या पत्र कितने प्रकार के होते हैं, आप जो कार्यालय ज्ञाप कितने प्रकार के होते हैं, कार्यालय ज्ञाप का एक उदाहरण दीजिए। तो इस प्रकार से आपको क्या होता है, आपको जैसे मेंस में कॉपी मिलती है, जैसे आपको परीक्षा में कॉपी मिलेगी, उसी प्रकार की कॉपी में आपको लिख के देना होता है। और हमारे एक्सपर्ट उसका क्या करते हैं, उसको कॉपी को चेक करते हैं और ये बताते हैं कि आप कहाँ पे गलत लिख रहे हो, कहाँ पे सही लिख रहे हो, कहाँ पे सुधार की गुंजाइश है। तो ये आपके हिंदी और इंग्लिश वाला पार्ट हो गया। टाइपिंग और शॉर्ट हैंड आपका पार्ट है। कंप्यूटर हम आप तब कराएंगे जब आपका ये हो जाएगा। ये बैच बहुत कम में आपका देखा जाए तो 1400 में जीएसटी इंक्लूड करके लगभग 1450 में आपका बैच जाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे अपकमिंग में एंशिएंट हिस्ट्री की क्लासेस कल आपकी लाइव होने वाली है, रिकॉर्डिंग में जितनी क्लासेस हो गई, मैथ्स भी चल रहा है, हिस्ट्री भी, ज्योग्राफी, पॉलिटी, हिंदी चल रहा है। उसके बाद आपका डेली हिंदी रिटन जो आपका होता है written test, Hindi written test, उसमें आपका यहाँ पे ये क्वेश्चन है, आपको पूरा ये क्वेश्चन होता है, क्वेश्चन आपको दिया जाता है, उसको आपको लिख के देना होता है और टीम क्या करती है, टीम उसको चेक करती है। चेक करने के बाद अपना एक उसे आंसर कॉपी देती है। जैसे यहाँ पे पेपर टेस्ट 1 का पेपर 2 हिंदी है, टॉपिक विलोम पर्यायवाची, आपको लिखना था निम्नलिखित शब्दों के पर्यायवाची लिखिए, आग, जंगल, आकाश, इंद्र, इच्छा। और ऐसे ही निम्नलिखित शब्दों के लिए विलोम शब्द लिखिए, इनके आपको विलोम शब्द लिखना है। बहुत सारे बच्चे यहाँ पे देखिए, आप सभी प्रश्नों का उत्तर A4 size paper में लिखकर उसे स्कैन करके PDF file शाम 6 बजे ग्रुप ओपन होने पर ग्रुप में भेज दीजिएगा। टेस्ट के प्रश्नों की उत्तर पुस्तिका भी आपको शाम 6 बजे ग्रुप में भेज दी जाएगी। मतलब कि आपकी कॉपी चेक होती है, साथ में ही आपको उत्तर पुस्तिका दे दी जाती है कि आपके पास एक अच्छा कलेक्शन होता चला चले और आप उसकी क्या करते हो, तैयारी करते हुए चलो। और ये सारे ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जो प्रीवियस ईयर में पूछे जाते हैं या फिर जो आपकी एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, उन क्वेश्चंस को हम लोग यहाँ पे रखते हैं। तो ये जो आपका क्वेश्चन था उसका उत्तर आपको दिया गया है और फिर आप इसे क्या कर सकते हो, अपना मिला के और इसे याद भी कर सकते हो। तो आपके दिमाग में ज्यादा देर तक कंठस्थ रहता है। तो बहुत ही प्रॉपर हाइब्रिड बैच चल रहा है, मतलब लाइव क्लासेस भी चल रही है, MCQ session भी चल रहे हैं और आपको हिंदी की प्रैक्टिस भी कराई जा रही है, बहुत कम प्राइस में कराई जा रही है। कोई भी ऐसी संस्था नहीं है जो आपको इतना बेहतर इतने कम प्राइस में दे पा रही है, इतना मुझे पता है। फिर भी आप अगर खुद से भी प्रैक्टिस करना चाहते हो, खुद से तैयारी करना चाहते हो, तो आप खुद से तैयारी करके जुड़ सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। आपके टेस्ट और क्विजेस भी यहाँ पे क्विजेस भी चल रहे हैं। UPPSC APS की क्विज अगर आप क्विज देखोगे तो बहुत सारी क्विज हो चुकी है। इसमें देखा जाए तो लगभग 55 क्विज हो चुकी है। ये सारी ही चीजें आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में मिल जाएंगी। जो बच्चा अभी भी ज्वाइन करेगा उसे ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, सारी ही चीजें आपको क्या होती है, मिल जाती है। ठीक है, तो उम्मीद है कि APS की जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं उनके लिए कहीं ना कहीं एक बहुत अच्छा अवसर है। जो बच्चों को स्टेनो आता है, RO भी आपका साथ में आने वाला है, तो उसकी भी तैयारी करते चलिए। उसके लिए मैं अलग से वीडियो बना दूंगा। बाकी कोई समस्या होती है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक अवश्य कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं, धन्यवाद सभी का।